Hello and welcome to BYJU'S Government Exam Prep channel. दोस्तों, आज हम लोग डेली Current Affairs में डिस्कस करेंगे 25th March 2021 के न्यूज़पेपर से, जो कि आपके आगामी परीक्षा CHSL, combined graduate level, NTPC, intelligence bureau and other state services exam के साथ साथ बैंकिंग सर्विसेज के एग्जाम के लिए भी यह लाभदायक सिद्ध होगी। तो आइए एक एक करके चर्चा करते हैं। आज के राष्ट्रीय मामलों में पहली खबर है, Bihar inaugurates ethanol production promotion policy 2021। दोस्तों, ऐसा करने वाला यह पहला राज्य होगा। तो राज्य उद्योग मंत्री सैयद शहनवाज हुसैन ने एथेनॉल उत्पादन संवर्धन नीति 2021 का शुभारंभ किया। दोस्तों, यह ऐसा चूंकि राज्य कैबिनेट द्वारा इस नीति को मंजूरी दिए जाने के बाद बिहार जैव ईंधन 2018 की राष्ट्रीय नीति के तहत एथेनॉल संवर्धन नीति लागू करने वाला भारत का पहला स्टेट हो गया है कौन? बिहार। यह नीति एथेनॉल की निकासी की अनुमति देगी, जो पहले गन्ने की अधिशेष मात्रा के साथ-साथ गन्ने तक सीमित थी। तो दोस्तों, गन्ना, जैसा कि आपको पता है, गन्ना का उत्पादन में प्रथम स्थान उत्तर प्रदेश का है। हालांकि चीनी के उत्पादन में महाराष्ट्र का प्रथम स्थान है, याद रखेंगे। और विश्व में गन्ने के उत्पादन में बात की जाती है कि जैसे कि ब्राजील है और भारत है, यह दो बड़े उत्पादक राज्य हैं, तो दोनों में प्रतिस्पर्धा रहती है। अब ब्राजील जो है पहले स्थान पर आ गया है गन्ने के उत्पादन में, भारत का दूसरा स्थान है। लेकिन चीनी के उत्पादन में अगर बात की जाए तो शुगर प्रोडक्शन में इंडिया का फर्स्ट रैंक है। क्यों? क्योंकि ब्राजील जो है अपने गन्ने का प्रयोग एथेनॉल गैस के रूप में कर लेता है। तो वो एथेनॉल बनाने के कारण, चूंकि वहां की जो 50% जो ऑटोमोबाइल सेक्टर है वह बायोगैस से, बायो ईंधन से, बायोफ्यूल से चलता है, तो यही कारण है कि वो अपना ज़्यादा से ज़्यादा गन्ने का यूज एथेनॉल में कर लेता है। तो इस तरह से अपने भारत में, चूंकि अपने यहाँ चीनी का भी जरूरी है, आवश्यकता है उत्पादन करना, चूंकि चाय भी पीने वाले लोग हैं, तो इस तरह से यहाँ पर ये देख सकते हैं कि मशीनरी की लागत का 15% अतिरिक्त सरकारी अनुदान भी मिलेगा इसके तहत, जो कि अधिकतम 5 करोड़ रुपए तक होगा। और यह बिहार औद्योगिक निवेश प्रोत्साहन नीति 2016 के तहत मौजूदा प्रोत्साहनों के अतिरिक्त होगा। दोस्तों, इसमें जो मुख्य विशेषताएं हैं, this policy will provide remunerate returns to investors as well as other stakeholders. यह मतलब नीति निवेशकों के साथ-साथ अन्य हितधारकों को भी पारिश्रमिक रिटर्न प्रदान करेगी। किसानों को इसका बहुत महत्वपूर्ण लाभ मिलेगा। यह उन किसानों की आय को सीधे तौर पर बढ़ाएगी जो एथेनॉल निर्माण के लिए फीड स्टॉक या कच्चे माल का उत्पादन कर रहे हैं। सरकार द्वारा यह वित्तीय सहायता green field stand alone विनिर्माण इकाइयों को प्रदान की जाएगी, जो कि केंद्र सरकार के एथेनॉल सम्मिश्रण कार्यक्रम के तहत तेल निर्माण कंपनियों को 100% की आपूर्ति करने के साथ साथ एथेनॉल का उत्पादन कर रही है। और यह नीति रोजगार निर्मित करने के में मदद के साथ साथ प्रदूषण को भी कम करने में मदद करेगी, यानी कह सकते हैं कि रिड्यूसिंग पॉल्यूशन। वर्तमान में देश में पेट्रोल में बायो एथेनॉल सम्मिश्रण 6.2 फीसदी है, जबकि सरकार ने वर्ष 2030 तक 20% सम्मिश्रण का लक्ष्य रखा है। और दोस्तों वर्तमान में भारत में 5.30 बैरल यानी थाउजेंड बैरल एथेनॉल का उत्पादन होता है, जो ब्राजील या यूएसए की तुलना में बहुत ही कम है। दूसरी ओर बिहार 12 करोड़ लीटर एथेनॉल का उत्पादन करता है। देश में एथेनॉल उत्पादन में पांचवें स्थान पर है। तो इस नवीनतम नीति के कार्यान्वयन के साथ साथ सरकार का लक्ष्य है, यानी बिहार सरकार का लक्ष्य है कि भारत को एक एथेनॉल हब बनाना है और हर साल 50 करोड़ लीटर एथेनॉल उत्पन्न करना है। और अब बढ़ते हैं दोस्तों Asia's largest tulip garden with 1.5 million flowers, यानी हाँ आज से ही ये खुल गया है, तो इसमें चौंसठ है यानी 64 varieties and is the largest tulip garden in Asia spread over 30 hectare, यानी 30 हेक्टेयर में यह फैला हुआ है। कितना सुंदर दृश्य है इसका। और बीते साल कोरोना महामारी के चलते यह सैलानियों के लिए बंद रखा गया था और 2007 में इसे कश्मीर घाटी में फूलों की खेती और पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए खोला गया था। तो ये फैक्ट बेस है, याद रखिएगा कहाँ है, तो यह जम्मू कश्मीर में है, श्रीनगर में है। कौन? ट्यूलिप गार्डन, जो कि एशिया का सबसे बड़ा गार्डन है, यानी 15 लाख फूल यहाँ पर फूलों की संख्या है, जिसमें 64 वेराइटीज हैं। और कश्मीर घाटी, यहाँ पर कश्मीर में केसर की भी खेती होती है। यहाँ करेवा सॉयल पाई जाती है, जो कि केसर की खेती के लिए, जिसे सैफ्रॉन कहते हैं, तो बहुत ही अच्छी मानी जाती है। अब बढ़ते हैं दोस्तों इंटरनेशनल अफेयर में North Korea test short range missile, यानी North Korea has retested short range missile after long time. This information has been given by American and South Korean authority. यानी यह जो समाचार आ रहा है, अमेरिका और साउथ कोरिया के अधिकारियों ने बताया कि उत्तरी कोरिया ने कम दूरी की मिसाइलों का परीक्षण किया है, जबकि नए राष्ट्रपति अमेरिका के जोसेफ बाइडेन जनवरी में चुने गए। अब इसके बाद उत्तरी कोरिया ने अपना फिर से रंग दिखाना शुरू कर दिया है। हालांकि अमेरिका इसके बावजूद कहा है कि वह उत्तरी कोरिया की इस कार्रवाई को बहुत ज़्यादा मायने नहीं लेता है। कारण क्या है कि साथ ही वह यह भी कहना चाहता है कि इन परीक्षणों के बाद भी उत्तरी कोरिया से वह वार्ता के लिए तैयार है। तो यानी उत्तरी कोरिया से शांति स्थापित करना चाहता है अमेरिका, तो इसलिए उसने कहा कि कोई बहुत बड़ी बात नहीं, हर देश अपना रूटीन के लिए इस तरह कार्रवाई कर सकता है, तो इसमें कोई ज़्यादा परेशान होने वाली बात नहीं है।
तो इस बीच बाइडेन प्रशासन के दो वरिष्ठ अधिकारियों ने बताया है कि उत्तरी कोरिया ने ऐसे मिसाइलों का परीक्षण किया है जिन पर संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद का प्रतिबंध भी नहीं है, तब वह कर सकता है। तो इस तरह से the South Korean military से two cruise missiles were fire from the west coast of North Korea. तो अब देखिए नॉर्थ कोरिया है ये, आप देख सकते हैं यहाँ पर बीच में साउथ कोरिया है, ऊपर यह चाइना है। तो चाइना इसको यहाँ से जो है काफ़ी पक्ष पोषित करता रहता है और इधर जो है साउथ कोरिया इसको अमेरिका सपोर्ट करता है। तो इस तरह से यह जापान है। तो यह जो है जापान, अमेरिका, साउथ कोरिया, ये सब का एक मत है। और इधर चीन जो है उत्तरी कोरिया, तो उत्तरी कोरिया जैसे भारत के लिए पाकिस्तान को हमेशा उकसाता रहता है, उसी तरह से दक्षिण कोरिया के लिए वह उत्तरी कोरिया को उकसा उकसाता रहता है। कौन? चाइना। ये भी खाली नहीं बैठता है, कुछ ना कुछ अपना प्रोग्राम सेट रखता है। तो इस तरह से दक्षिण कोरिया की सेना ने कहा है कि उत्तरी कोरिया के पश्चिमी तट से दो क्रूज मिसाइलें दागी गई हैं। जनवरी में बाइडेन के अमेरिकी राष्ट्रपति का पद संभालने के बाद से उत्तरी कोरिया ने पहली बार यह परीक्षण किया है। इसे लेकर अमेरिकी राष्ट्रपति ने कहा कि बहुत कुछ नहीं बदला है, उन्होंने जो किया वह कोई नई बात नहीं है, यह एक सामान्य सैन्य गतिविधि है। तो इसलिए हम इससे कोई विचलित होने वाली बात नहीं है, हम इस पर कोई कार्रवाई नहीं करेंगे, बल्कि हम शांति स्थापित करने का प्रयास करेंगे। उत्तरी कोरिया से संबंधित मुद्दों पर अगले सप्ताह जापान और दक्षिण कोरिया, इधर ये जापान है और ये साउथ कोरिया है, तो इन दोनों के साथ त्रिपक्षीय, पहली बार त्रिपक्षीय कह सकते हैं, यानी कि यह तीन देशों की यह बात हो जाएगी, यानी यह तीनों लोग मिलकर के इस इशू को सॉल्व करने का प्रयास करेंगे। तो यह तीनों लोगों की यह कह सकते हैं ट्राइलेटरल टॉक्स होगी। और उत्तरी कोरिया नीति की समीक्षा अंतिम चरण में है। अगले सप्ताह जापान दक्षिण कोरिया के एनएसए इसके नतीजों व अन्य मुद्दों पर भी चर्चा करेंगे। तो यह मानचित्र में है, इसे जरूर देखिएगा। यह नॉर्थ कोरिया, इसकी राजधानी क्या है? प्योंगयांग है। साउथ कोरिया, इसकी राजधानी क्या है? सियोल है, ये भी ध्यान रखेंगे। और यहाँ पर ये देख रहे हैं ना, सुशीमा जल संधि है, ये कोरिया स्टेट है, जापान और कोरिया को अलग करती है, ये भी ध्यान रखेंगे। अब बढ़ते हैं दोस्तों, minister of national defence of Republic of Korea to visit India. फिर एक खबर और आ गई है, मानचित्र वहां पर हमने चर्चा की ही है। तो यानी कि दक्षिण कोरिया के रक्षा मंत्री हमारे देश आए हुए हैं। तो भारत और कोरिया के बीच सैन्य संबंध, रक्षा संबंधों में और प्रगाढ़ता, यानी तीन दिवसीय यात्रा पर आए हुए हैं मुख्य वहां के रक्षा मंत्री सुह वुक तीन दिन के यात्रा पर आए हैं। तो अपने दौरे के दौरान उन्होंने दक्षिण कोरिया की तरफ से भारतीय सेना को धन्यवाद देने के लिए पैराफील्ड हॉस्पिटल जाने का कार्यक्रम बनाया, जिसने कोरियाई युद्ध, दोस्तों कोरियाई युद्ध 1950 से तिरपन यानी 1952-53 के बीच में हुआ था, जैसा कि मानचित्र मैंने दिखाया था। तो उसमें भारत ने क्या किया था, तटस्थवादी नीति अपनाया था, तो वह किसी का साथ नहीं दिया था। हालांकि सैनिकों के लिए वह अलग से वह सुविधाएं, दवाएं और ये सब चीज मुहैया करा रहा था। तो दक्षिण कोरिया के रक्षा मंत्री सुह वुक ने तीन दिवसीय यात्रा के दौरान डिफेंस कॉपरेशन बढ़ाना है, उन्होंने ये बात को किया, इसमें बात को जाहिर किया है। और इस दौरान वे रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह और थल सेना प्रमुख जनरल एम एम नरवणे से भी राजधानी में मुलाकात करेंगे। साथ ही राष्ट्रीय समर स्मारक पर बहादुर सैनिकों की श्रद्धांजलि भी अर्पित करेंगे। इसके अलावा वो शुक्रवार को दिल्ली कैंट में स्थित भारत कोरियाई फ्रेंडशिप पार्क, ये भी याद रखना, कहाँ, दिल्ली कैंट स्थित फ्रेंडशिप पार्क का उद्घाटन भी करेंगे। तो दोस्तों कोरियाई रक्षा मंत्री आगरा भी जाएंगे। आगरा ताजमहल आपने देखिए, कोई भी बाहरी व्यक्ति आता है तो आगरा जरूर जाता है, यमुना नदी के किनारे बसा है। तो भारतीय सेना के पैरा ब्रिगेड हेडक्वार्टर पर स्थित 60 पैरा फील्ड एम्बुलेंस का खास तौर से वो दौरा करेंगे। और क्यों करेंगे, इसके पीछे क्या कारण है? तो चूंकि पैरा वह जब ताकत का यह कह सकते हैं कि कोरियाई रक्षा मंत्री सहवुक राजनीति में आने से पहले कोरियाई सेना के प्रमुख भी रह चुके हैं। और एक सबसे महत्वपूर्ण बात है कि यह जो हमारी पैरा ब्रिगेड हेडक्वार्टर स्थित 60 पैरा फील्ड एम्बुलेंस है, यह मदद की थी। तो यानी यह इस दौरान सेना की पैरा ब्रिगेड कोरियाई रक्षा मंत्री की मौजूदगी में पैरा जंप सहित अपनी ताकत का प्रदर्शन करेगी और उस वहां पर वह सम्मिलित होंगे। पिछले कुछ सालों में भारत और दक्षिण कोरिया के बीच सैन्य संबंध काफी मजबूत हुए हैं। हाल ही में भारत ने दक्षिण कोरिया से 100 के नाइन वज्र तोपों का भी सौदा किया था, जिन्हें हाल ही में पाकिस्तानी सेना पर तैनात किया गया था और सिंधु सुदर्शन अब युद्धाभ्यास भी दिखाई पड़ी थी। तो इस तरह से आप देख सकते हैं कि भारत और दक्षिण कोरिया के बीच संबंधों में प्रगाढ़ता होती जा रही है और दोनों देश आपस में एक दूसरे के कह सकते हैं रक्षा संबंधों में भी। और उसकी राजधानी याद रखना सियोल है साउथ कोरिया की। और साउथ कोरिया के जो राष्ट्रपति हैं उनका नाम भी याद रखिएगा, मून जे इन है। कौन है? मून जे इन है और इसकी राजधानी सियोल है। यहाँ की मुद्रा जो है वॉन है साउथ कोरिया की, ये भी याद रखना। अब बढ़ते हैं दोस्तों, Egypt Suez Canal blocked by huge container ship. दोस्तों ये घटना घटित हुई है मिस्र की स्वेज नहर में एक विशालकाय कार्गो कंटेनर शिप के फंसने के चलते भीषण जाम लग गया है। आप लोगों ने सुना होगा सड़कों पर जाम लगते देखा होगा, लेकिन यहां पर दोस्तों समुद्र में जाम लग गया है, खासकर स्वेज कैनाल एरिया में। तो अधिकारियों ने यह अवेयर किया है या चेतावनी दी है, वार्न किया है, यदि इस शिप को जल्द से जल्द बाहर नहीं निकाला गया तो इस नहर के रास्ते होने वाले वैश्विक आपूर्ति प्रभावित होंगे। इवन दामों की बिक्री, मतलब कह सकते हैं कि वस्तुओं के दाम बढ़ जाएंगे। तो ये भूमध्य सागर, जैसा कि आपको पता है मेडिटेरियन सी कहां पर है, अफ्रीका महाद्वीप और यूरोप महाद्वीप के बीच में अवस्थित है। तो यह जो है लाल सागर, भूमध्य सागर को लाल सागर से जोड़ने वाली स्वेज नहर के जरिए एशिया से यूरोप जाने में जहाजों को आसानी होती है और उन्हें पूरे अफ्रीकी महाद्वीप का चक्कर नहीं लगाना पड़ता। अभी मानचित्र में दिखाऊंगा। तो इस शिप के फंसने से हर घंटे सैकड़ों करोड़, मतलब करोड़ रुपए की आर्थिक क्षति हो रही है। ऐसा माना जा रहा है कि जो एमवी गिवन नाम, ये याद रखना इस बीमार, इस जहाज का नाम क्या है? एमवी गिवन नाम की इस जहाज पर अमेरिकी देश पनामा का झंडा लगा हुआ है। तो यह कंटेनर शिप एशिया और यूरोप के बीच व्यापार करता है। तो इसके नहर में फंसने की वजह से दुनिया में कई जरूरी वस्तुओं की कीमतों में उछाल आ सकता है, जिसमें पेट्रोलियम भी शामिल है। तो इस कंटेनर शिप की विशालता का अंदाजा इसी बात से लगाया जा सकता है, यह करीब 400 मीटर लंबा है और इसका वजन 2 लाख मीट्रिक टन है। और इस जहाज का संचालन एवरग्रीन मरीन कॉर्पस नामक ताइवान की एक शिपिंग कंपनी कर रही है, ये भी लाइन याद रखिएगा। तो जहाज के नहर में फंसने के चलते हर घंटे करीब 40 करोड़ डॉलर, सोच रहे हैं ना, 2800 करोड़ रुपए की चपत लग रही है, नुकसान हो रहा है। तो दुनिया में जितना व्यापार होता है उसका 12% इसी नहर के जरिए होता है। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण है आर्थिक दृष्टिकोण से। और दोस्तों भूमध्य सागर और लाल सागर को जोड़ती भी है। 1969, सॉरी, 1869 में बनी यह नहर 193 किलोमीटर यह लंबी है और कहीं कुछ जगहों पर 205 मीटर तक यह चौड़ी है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं यह Gulf of Suez, it is part of Red Sea and देख रहे हैं ना मेडिटेरियन सी को जोड़ती है। यहाँ पर देख रहे हैं लाल सागर दो भागों में, एक इधर चला गया है, एक इधर चला गया। तो ये स्वेज कैनाल है, ध्यान रखेंगे। और यहाँ पर कभी-कभी ये लेक पूछ लेता है, याद रखना, लेक मंजाला, सबसे पोर्ट सईद, इस्माइलिया, हाँ ये देख रहे हैं ना शहर इसमें पढ़ते हैं, ये स्वेज है। तो ये उत्तर से दक्षिण लगाने को आ जाता है, Al Qantarah, Port Said, Ismailia and Suez, ये उत्तर से दक्षिण, या इन झीलों को लेक मंजला याद रखिएगा, और ग्रेट बीटर लेक, और जो इस तरह से यह लेक भी लगाने को आ जाता है, तो इसे ध्यान रखेंगे। और यह लाल सागर है और इधर यह मेडिटेरियन सी है, तो यह, यह बे ऑफ, और इधर यह सिनाई पेनिनसुला है, सिनाई, और यह मिस्र में अवस्थित है यह जो नहर है। तो यह कह सकते हैं कि आर्थिक दृष्टिकोण से बहुत ही महत्वपूर्ण नहर है। अब बढ़ते हैं दोस्तों various national international personality news में। आज हम बात करेंगे justice N V Ramana will be the next chief justice of the Supreme Court. दोस्तों सुप्रीम कोर्ट के अगले मुख्य न्यायाधीश हो सकते हैं, यह दूसरे सबसे वरिष्ठ जज हैं जस्टिस एन वी रमन्ना। यह देश के अगले मुख्य न्यायाधीश हो सकते हैं, चूंकि इनके नाम की सिफारिश शरद अरविंद बोबडे साहब जो कि 47 यानी सैंतालीसवें मुख्य न्यायाधीश हैं, और ये बन जाएंगे तो ये 48 अड़तालीसवें मुख्य न्यायाधीश बनेंगे दोस्तों। तो सीजेआई ने बोबडे को 23 अप्रैल को, चूंकि सीजेआई बोबडे 23 अप्रैल को रिटायर हो रहे हैं, अगर सरकार बोबडे की सिफारिश मान लेती है तो 24 अप्रैल को जस्टिस रमन्ना साथ शपथ लेंगे। तो दोस्तों जस्टिस नाथुलापति वेंकट रमन्ना 2014 को सुप्रीम कोर्ट के जज नियुक्त हुए थे।
और वह 2022 में रिटायर होने वाले हैं। तो 10 फरवरी 1983 से वो वकालत शुरू किए थे। चंद्रबाबू नायडू आंध्र प्रदेश के जब मुख्यमंत्री थे तो उस दौरान जस्टिस रमन्ना आंध्र प्रदेश के एडिशनल एडवोकेट जनरल, जैसे कि वहां पर केंद्र में होता है ना, क्या होता है अनुच्छेद 76 के अंतर्गत महान्यायवादी, जिसे क्या कहेंगे अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया। इसी तरह से राज्यों में 165 में एडवोकेट जनरल होता है, याद रखेंगे। तो 27 जून 2000 में आंध्र प्रदेश हाई कोर्ट में स्थायी जज के तौर पर नियुक्त किए गए। इसके बाद वह मार्च 13 मार्च 2013 से लेकर 20 मई तक वह जो है आंध्र प्रदेश हाई कोर्ट के एक्टिंग चीफ जस्टिस है और 2 सितंबर 2013 को जस्टिस रमन्ना का प्रमोशन हुआ। इसके बाद वह दिल्ली हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस नियुक्त किए गए थे। अब वह जो है चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया की दौड़ में हैं। तो दोस्तों सुप्रीम कोर्ट में वर्तमान में सदस्यों की संख्या, जस्टिस की संख्या कितनी हो गई है? 34, यानी वन प्लस थर्टी थ्री, एक मुख्य न्यायाधीश, 33 न्यायाधीश। और याद रखेंगे इसके लिए क्या योग्यता होनी चाहिए, अनुच्छेद 124 में भारत का एक सर्वोच्च न्यायालय होगा जिसमें एक मुख्य न्यायाधीश और 33 अन्य न्यायाधीश होंगे, who is appointed by president, जो कि राष्ट्रपति के द्वारा नियुक्त होता है। तो इस तरह से जो है अभी अभी इस पर आगे और भी चर्चा होगी, जब घोषणा हो जाएगी तो इसके बारे में मैं पूरा आपको बताऊंगा, कैसे शपथ लेता है, इस पर कैसे इसको हटाया जाता है, इन सारी प्रक्रिया को फिर से आगे हम चर्चा करेंगे। अब बढ़ते हैं दोस्तों बैंकिंग और वित्त संबंधी समाचारों में। Fitch changes India's GDP growth estimate, says it will grow at 12.8% in 2021-22। तो दोस्तों फिच रेटिंग्स ने अगले वित्त वर्ष 2021-22 के लिए भारत की वृद्धि दर का अनुमान बढ़ाकर बारह दशमलव यानी 12.8 फीसदी कर दिया। पहले रेटिंग एजेंसी ने अगले वित्त वर्ष में यह वृद्धि 11 फीसदी रहने का अनुमान लगाया था। तो फिच ने अपने ताजा वैश्विक आर्थिक परिदृश्य में कहा है कि भारत लॉकडाउन की वजह से आई मंदी की स्थिति से उम्मीद से अधिक तेजी से उबर रहा है। तो फिच ने कहा है कि मजबूत पूर्व प्रभाव और राजकोषीय रोक तथा संक्रमण पर बेहतर तरीके से रोक की वजह से उसने भारत की आर्थिक वृद्धि के अनुमान में संशोधन कर दिया है। तो दोस्तों रेटिंग एजेंसी ने कहा है कि 2020 की दूसरी छमाही से पुनरुद्धार से सकल घरेलू उत्पाद अपने महामारी पूर्व के स्तर पर पहुंच गया है। तो ऐसे में हमने 2021-22 की वृद्धि दर के अनुमान को 11 फीसदी से संशोधन यानी इसको अमेंड कर करके बढ़ा, मतलब चेंज करके कितना कर दिया है, 12.8% कर दिया है। तो ये अच्छी खबर है। और दिसंबर में जीडीपी की वृद्धि दर महामारी पूर्व के स्तर को पार कर गई है। तो तिमाही के दौरान सालाना आधार पर जीडीपी में 0.4% की वृद्धि हुई है। इससे पिछली तिमाही में जीडीपी में 7.3% की गिरावट आई थी। तो ये भी पॉइंट देख लीजिएगा। अब बढ़ते हैं पुस्तकें और पुरस्कारों में हम बात करेंगे आज मैन बुकर अवार्ड की। दोस्तों यहाँ पर देखिए, ये मैन बुकर दो है, काफी बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं। तो एक अंतर्राष्ट्रीय मैन बुकर पुरस्कार होता है, एक मैन बुकर पुरस्कार, और दोनों अंतर्राष्ट्रीय हैं। अब देखिए इन दोनों में अंतर क्या है। इंटरनेशनल मैन बुकर पुरस्कार थोड़ा सुन लीजिए। तो ये जो मैन बुकर जिसकी मैं बात करने जा रहा हूं, यह जो है कॉमनवेल्थ कंट्रीज, यानी जहां पर ब्रिटेन का आधिपत्य रहा है, यानी जहां पर ब्रिटिश कॉलोनी रही हुई है, वहां के देशों के साहित्यकारों को दिया जाने वाला यह पुरस्कार है मैन बुकर। और इंटरनेशनल मैन बुकर पुरस्कार दोस्तों यह जो है किसी भी साहित्यकार, यानी विश्व के किसी भी देश के साहित्यकार को, किसी भी लिटरेचर के जगत के साहित्यकार को दिया जा सकता है। और दोस्तों इसकी शुरुआत 1969 से हुई थी, जबकि इसकी शुरुआत 2005 से हुई थी। पहले यह हर दो वर्ष पे दिया जाता था, 2005 के बाद 2007 में दिया जाता था, फिर 7 के बाद 9, 11, 13, 15, 15 के बाद फिर यह भी एवरी ईयर यानी हर साल दिया जाने लगा। तो यह अंतर समझ गए आप। तो हम बात कर रहे हैं आज किसकी, मैन बुकर अवार्ड की। तो मैन बुकर पुरस्कार फॉर फिक्शन, जिसे लघु रूप में मैन बुकर पुरस्कार या बुकर पुरस्कार भी कहा जाता है, तो यह राष्ट्रमंडल या आयरलैंड के नागरिकों, जिम्बाब्वे के देशों को भी दिया जाता है जहां पर जो है ब्रिटिश आधिपत्य नहीं रहा है। तो इस तरह से मतलब देखिए राष्ट्रकुल का मतलब क्या हुआ, यानी कॉमनवेल्थ कंट्री, तो यहाँ पर ब्रिटिश कॉलोनीज रही हुई हैं, लेकिन साथ में आयरलैंड, जिम्बाब्वे के देशों को भी यह दिया जाता है। तो इस तरह से अंग्रेजी उपन्यास का हर वर्ष यह दिया जाता है। और ध्यान रखेंगे यह 1969 में इंग्लैंड की बुकर मैककोनल कंपनी द्वारा की गई थी और इसमें 60,000 पाउंड की राशि विजेता लेखक को दी जाती है। प्रथम बुकर पुरस्कार 1969 में यूनाइटेड किंगडम के ही उपन्यासकार पी एच न्यूबी को दिया गया था। उनकी पुस्तक का नाम था समथिंग टू आंसर फॉर। ध्यान रखना दोस्तों, उपन्यास या पुस्तकों का नाम भी पूछ लिया जाता है। हालांकि अंतर्राष्ट्रीय मैन बुकर में रिसर्च पेपर भी दे दिया जाता है, लेकिन इसमें एक पुस्तक याद कर रखना बहुत अनिवार्य है। फिर और वर्ष 2020 का किसको मिला है? स्कॉटिश लेखक डगलस स्टुअर्ट ने कथा साहित्य के लिए साल 2020 का बुकर पुरस्कार जीता है। उन्होंने उनका जो पहला उपन्यास है सगी बेन, इसके लिए इसको सम्मानित किया गया है। और दोस्तों अभी तक भारत का योगदान अगर हम बात करें तो सबसे पहला भारतीय 1971 में 1971 में विद्याधर सूरजमल नायपॉल का नाम सुना होगा। उनकी पुस्तक का नाम था इन ए फ्री स्टेट, याद हो जाएगा। तो दूसरे भारतीय कौन थे? 1981 में 1981 में सलमान रुश्दी, इनकी पुस्तक का नाम था मिडनाइट चिल्ड्रेन, याद हो जाएगा। फिर 1997 में अरुंधति रॉय, इनका नाम तो सुना होगा, the God of small things के लिए दिया गया था। और दोस्तों फिर वर्ष 2006 में किरण देसाई को दिया गया था, इनकी पुस्तक का नाम है इनहेरिटेंस ऑफ लॉस।
और दोस्तों 2008 में अरविंद अडिगा को दिया गया था। इनकी पुस्तक का नाम है व्हाइट टाइगर। तो इस तरह से आप देख रहे हैं 1 2 3 4 5, पांच भारतीयों को यह बुकर पुरस्कार मिल चुका है। तो याद हो जाएगा, ये फैक्ट है, इन्हें ध्यान रखेंगे। अब बढ़ते हैं दोस्तों खेल समाचारों में। PT Usha and Randhawa became the head of junior and senior national athletics selection committee. फर्राटा क्वीन पीटी उषा का नाम तो सुना ही होगा। भारतीय एथलेटिक्स महासंघ ने जूनियर चयन समिति का इनको अध्यक्ष बनाया, जबकि महान बाधा दौड़ एथलीट गुरबचन सिंह रंधावा सीनियर चयन समिति के अध्यक्ष होंगे। तो यह जो है पीटी उषा छप्पन वर्षीय, इन्होंने बहुत सारे कारनामे किए थे। उन्नीस सौ चौरासी में लॉस एंजल्स ओलंपिक में 400 मीटर बाधा दौड़ में चौथे स्थान पर रही थी। और दोस्तों जूनियर समिति में सोमा विश्वास, आनंद मेंजेस, सतबीर सिंह, संदीप सरकारिया, सुनीता रानी, रीमा चंद्रन, जोसेफ अब्राहम, ये सब लोग इसमें शामिल हैं। वहीं सीनियर समिति में पूर्व कोच, मुख्य कोच बहादुर सिंह, बहादुर सिंह सग्गू, कृष्णा पूनिया, ज्योतिर्मय सिकदर, उदय प्रभु, प्रवीण जौली, गोपाल सैनी होंगे। तो इन इक्यासी वर्ष के रंधावा साहब उन्नीस सौ बासठ के एशियाई खेलों में डेकाथलन में स्वर्ण पदक जीता था और उन्नीस सौ चौंसठ में ओलंपिक में एक सौ दस मीटर बाधा दौड़ में पांचवें स्थान पर रहे थे। इनको सीनियर का अध्यक्ष बनाया गया है। अब बढ़ते हैं दोस्तों आईएसएसएफ वर्ल्ड कप दिल्ली में हो रहा है। तो यह इसमें ऐश्वर्या तोमर ने 50 मीटर राइफल में तीन पोजीशन स्पर्धा में स्वर्ण पदक जीता है। ऐश्वर्या प्रताप सिंह तोमर आईएसएफ जीतने वाले सबसे कम उम्र के खिलाड़ी हो गए हैं। वह टोक्यो ओलंपिक कोटा धारक भी हैं। उन्होंने 2019 में एशियन शूटिंग में 50 मीटर राइफल थ्री पोजीशन इवेंट में कांस्य पदक भी जीता था। भारत ने इस टूर्नामेंट में अब तक आठ स्वर्ण पदक, तीन सिल्वर और चार कांस्य पदक जीत चुके हैं। तो इस तरह से आईएसएसएफ विश्व कप 2021 का आयोजन नई दिल्ली में कब तक चलेगा? उनतीस मार्च तक चलेगा। तो अठारह मार्च से लेकर उनतीस मार्च तक, ये भी ध्यान रखेंगे। अब बढ़ते हैं दोस्तों let us talk about some important fact में आज हम चर्चा करेंगे लक्षद्वीप। ये भी केंद्र शासित प्रदेश है दोस्तों। यहाँ पर याद रखेंगे जैसे दमन दीव, दादर नगर हवेली, अब तो ये एक हो गया है केंद्र शासित प्रदेश, इन दोनों जगह प्रशासक होते हैं, यहाँ उपराज्यपाल नहीं होते हैं। तो यह भी केंद्र शासित प्रदेश है। एक नवंबर 1956 को स्थापित हुआ था। इसकी राजधानी कवरत्ती है। यहाँ के एडमिनिस्ट्रेटर प्रफुल्ल पटेल हैं। यह प्रफुल्ल पटेल वाले नहीं है नेताजी, यह ध्यान रखेंगे। यह प्रफुल्ल पटेल जी हैं और यह इसके साथ साथ दादर नगर हवेली के भी प्रशासक हैं। लोकसभा सदस्य मोहम्मद फैजल हैं राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी के। क्षेत्रफल देख रहे हैं ना, मात्र 32 स्क्वायर। तो यह एरिया एंड पॉपुलेशन वाइज सबसे छोटा स्टेट है, चाहे वह यूनियन टेरिटरी और स्टेट दोनों मिला लिया जाए सबसे छोटा है, ये ध्यान रखेंगे। 70,365 इसकी जनसंख्या है।
2200 इसका स्क्वायर किलोमीटर क्या है, जनसंख्या घनत्व है। यहाँ मलयालम बोली जाती है चूंकि केरल के नज़दीक है, एंड अंग्रेजी यहाँ की ऑफिशियल लैंग्वेज है। राजकीय पशु तितली मछली है, बटरफ्लाई फिश है, नोडी टर्न जो है राजकीय पक्षी है, और राजकीय वृक्ष कटहरी है, और यहाँ का राष्ट्रीय उद्यान पिट्टी पक्षी अभ्यारण्य है। ये कई बार परीक्षा में आया हुआ है, याद रखिएगा। अब दोस्तों थोड़ा सा मानचित्र में आइए देख लेते हैं। यहाँ पर ये देख रहे हैं ना, कावारत्ती राजधानी है। दोस्तों याद रखना कि परसेंटेज के आधार पर शेड्यूल ट्राइब 94.8% यानी स्टेट एंड यूनियन स्टेट दोनों मिला लिया जाए तो सबसे ज़्यादा परसेंटेज के आधार पर जनजातियां लक्षद्वीप में ही हैं 94.8, जबकि मिजोरम में कितनी है 94.4% है, ध्यान रखिएगा। साक्षरता दर में केरल के बाद सबसे अधिक साक्षरता दर वाला राज्य भी लक्षद्वीप है, और यहाँ का सेक्स रेशियो 946 अपान थाउजेंड है, याद हो जाएगा। तो यहाँ पर ये देख रहे हैं ना मिनिकॉय, और इसके नीचे आप जाएंगे देख रहे हैं ना 8 डिग्री चैनल, तो मिनिकॉय और माले है, ये ध्यान रखना मालदीव की कैपिटल है। और 9 डिग्री चैनल मिनिकॉय और कावारत्ती, तो इस तरह से यहां से याद करेंगे तो आसान हो। मिनिकॉय और कावारत्ती को 9 डिग्री चैनल सेपरेट करता है। यहाँ के जो रहने योग्य 36 द्वीप हैं, याद रखेंगे। और यहाँ पर जैसे अमीनी दीवी, कन्नानोर, कदमत, अगैती, ये सब महत्वपूर्ण द्वीप हैं, याद हो जाएगा। कल्पेनी आइलैंड, तो 9 डिग्री चैनल याद रखेंगे, 8 डिग्री चैनल याद। और ये देख रहे हैं ना केरल, तो यहाँ का जो ये देख रहे हैं माहे है, पुडुचेरी का है। तो ये जो केरल का जो, जो क्या कहते हैं हाई कोर्ट है, वो यह इसका अधिकार क्षेत्र, यानी यहाँ लक्षद्वीप भी यहीं से ही चलता है। यानी कह सकते हैं कि लक्षद्वीप का जो हाई कोर्ट है, कह सकते हैं कि केरल के ही अंतर्गत आता है, ये ध्यान रखेंगे। तो इस तरह से आज हमने बात किया। अब बढ़ते हैं दोस्तों आप लोगों के सेक्शन में, जो कि बहुत ही अच्छा उत्तर दे रहे हैं। आज उत्तर देने वालों में हैं दिनेश मुर्मू, रुपिंदर कौर, अनुराग उपाध्याय, मार्फत खान, निधि राठौर, अतिथि गुप्ता, अमरजीत सिंह बल्लू, श्रवण खालिंग। बहुत ही अच्छी तरह से उत्तर देते हैं। एस कुंदन, पी खरे, मुस्कान हारून शेख, अजय सिंह, मोहम्मद हसन, रीना एम, पीयूष अवस्थी, मदन प्रजापति, मनु शर्मा, अंजलि सिंह, अंजीत कुमार, सरबर्था बनर्जी, मिली, शिवांगी सिन्हा, विवेक यादव, गीतांजलि सिंह, जगवीर सिंह, संस्कृति कुमारी, खेतेश मंसूरिया। इतने लोगों ने कमेंट और उत्तर दोनों दिए हैं। तो इस तरह से आशा करता हूं कि आज भी ज्यादा से ज्यादा लोग उत्तर देंगे। आज आप लोगों के सामने पहला प्रश्न है, which is the first state in India to implement ethanol enrichment policy under the National Policy of Biofuels 2018, यानी नेशनल पॉलिसी ऑफ बायोफ्यूल 2018 की राष्ट्रीय नीति के तहत एथेनॉल संवर्धन नीति लागू करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा है? उड़ीसा, झारखंड, बिहार या यूपी? नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is Bihar rank in ethanol production in the country? देश में एथेनॉल उत्पादन में बिहार की रैंक क्या है? सेकंड, फोर्थ, फिफ्थ या टेंथ?
नेक्स्ट क्वेश्चन है, where is Asia's largest tulip garden Indira Gandhi memorial tulip garden situated? कहाँ अवस्थित है? गुवाहाटी, ऊंटी, श्रीनगर या शिमला? नेक्स्ट क्वेश्चन है, in which country is the Suez Canal located? Ethiopia, मिस्र, Saudi Arab, Oman. Next question है, when was the Booker Prize awarded for the first time? पहली बार बुकर पुरस्कार कब प्रदान किया गया था? 1967, 68, 69, 70। नेक्स्ट क्वेश्चन है, with which sport is Aishwarya Pratap Singh Tomar associated? Aishwarya Pratap Singh Tomar किस खेल से जुड़े हैं? शतरंज, शूटिंग, टेनिस या तैराकी? नेक्स्ट क्वेश्चन है, the current chief justice S A Bobde has recommended whose name as his successor? यानी किसका नाम को सिफारिश की है? Justice Ramana, justice Rohinton Fali Nariman, justice Lalit, justice Chandrachud. इसको यहाँ पे ठीक कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, where is Pitti bird sanctuary situated? Pitti पक्षी अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? लक्षद्वीप, केरल, तमिलनाडु, उड़ीसा। नेक्स्ट है, who has been appointed as the chairman of the Junior Selection Committee of the Athletics Federation of India? PT Usha, Soma Biswas, Sunita Rani, Reema Chandran. Next question है, the 9 degree channel separates which two island? यानी 9 डिग्री चैनल किन दो द्वीपों को अलग करता है? North Andaman and Middle Andaman, Minicoy Island and Kavaratti, Amini Divi and Kavaratti, Cannanore Island and Minicoy Island. तो इन्हीं में से आपको बताना है बी सी डी, ध्यान रखेंगे। तो इस तरह से इन दसों प्रश्न के उत्तर दीजिएगा। आशा करता हूं कि आज का वीडियो आप लोगों को अच्छा लगेगा, और दोस्तों अच्छा लगे तो please like, share, subscribe and bell icon दबाना ना भूलें। Thank you दोस्तों।